हर एक सेक्शन का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो रहा है। अगर मैं किसी एक सेक्शन पार्ट को अगर पढ़ाता हूं तो उसके एक एक शब्दों को तोड़ मरोड़ कर आपके सामने प्रस्तुत करता हूं, यानी कि किसी भी धारा से संबंधित आपको कोई भी डाउट्स ना रह जाए। इसलिए मेरा उद्देश्य है कि आप जो भी सेक्शन पढ़ें पूरा याद हो जाए, जबान पर रट जाए और उससे संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो आप बेझिझक उसको कहीं भी बता सकते हैं। चलिए, हमारा आज का टॉपिक है सेक्शन तीन सौ बावन, तीन सौ बावन BNS भारतीय न्याय संहिता। आप सोच रहे होंगे कि ये तो बहुत आसान सेक्शन है, सबको पता है कि तीन सौ बावन में गाली गलौज की बात की गई है और यह आईपीसी में पाँच सौ चार आईपीसी के अंतर्गत इसको रखा गया था। अब गाली गलौज तो सब जानते हैं कि तीन सौ बावन में गाली गलौज देना तीन सौ बावन का दंडनीय अपराध है, लेकिन नहीं, इसमें हमें कुछ बातों को समझना होगा कि कौन-कौन सी बातें हैं जिसको अगर हम करते हैं तो वह तीन सौ बावन के तहत अपराध माना जाएगा। तो अगर आपको कंसेप्टुअल वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को तुरंत subscribe कर लीजिए। आपको एक एक सेक्शन का पोस्टमार्टम किया जाएगा, पूरे सेक्शनों का अच्छे से चीड़ फाड़ करके उसमें से अच्छी अच्छी चीज़ें निकाल कर आपके सामने दी जाएंगी। तो चैनल को पर नए subscribe करिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले एक बात बता दें कि जो तीन सौ बावन का सेक्शन है यह बात करता है गाली गलौज के बारे में। गाली गलौज, ऐसा कोई व्यक्ति जो आपको गाली देता हो वह सेक्शन तीन सौ बावन के तहत अपराध माना जाता है। एक क्या बोलते हैं उसको, सीरियल आया है, सीरियल, तो सीरियल में नाम उसका है मामला लीगल है। आप लोग देखिएगा, अच्छी सीरियल है, हर जूनियर्स को देखना चाहिए, उसमें सीख मिली है। तो उसमें एक उसमें कि वकील साहब होती हैं, उनके पास एक क्लाइंट आता है, मैडम आ, उसने मेरा तोता ने गाली उसको दिया तो मेरे ऊपर मुकदमा हो गया है। तोते ने अपराध तो गाली दिया तोते ने, लेकिन मुकदमा हुआ किसके ऊपर? उस मालिक के ऊपर जो उसका मालिक था जिसने पाला हुआ था। तो वह कहती कौन सी गाली दिया था? तो गाली गलौच, यहाँ चाहे तो वह हर गाली के पीछे च लगाती थी। तो इसमें हम नहीं कर सकते, वो तो सीरियल की बात है, छोड़िए। यहाँ देखिए, अब तीन सौ बावन के लिए किन किन बातों का होना जरूरी है और कौन कौन से अगर हम कृत्य करेंगे तो वह तीन सौ बावन के तहत अपराध माना जाएगा। चलिए देखते हैं। ऐसा कोई व्यक्ति, देखिए कोई व्यक्ति हो सकता है अगर वह जानबूझकर।
जानबूझकर क्या करता है, किसी का अपमान करता है, अपमान करता है या फिर उसको उकसाता है, उकसाता है, जिससे व्यक्ति है जानबूझकर अपमान देता है, उकसाता है, जिससे झगड़ा उत्पन्न हो जाए, झगड़ा उत्पन्न हो जाए या फिर उस आदमी को गुस्सा आ जाए, गुस्सा आ जाए, कोई गलत कृत्य कर बैठे, गलत कृत्य, गलत कृत्य हो जाता है। उसके बाद सार्वजनिक शांति भंग होती है, सार्वजनिक शांति भंग, सार्वजनिक शांति भंग होती है। चलिए अब देखिए, इसको अच्छे से समझिएगा, कुछ भी नहीं है। देखिए जो गाली होती है ना दोस्तों, ये मान लीजिए कि सार्वजनिक स्थानों पर अगर गाली दी गई है तो वही गाली मानी जाती है। उस देखिए क्या कहता है, कोई ऐसा व्यक्ति जो जानबूझकर, उसका एक आशय हो, इंटेंशन हो, वह आपका अपमान करता है या आपको उकसाता है, क्या करने के लिए, झगड़ा करने के लिए, या आपको गुस्सा दिलाता है। अगर गुस्सा दिलाता है या झगड़ा करने के लिए उकसाता है, अपमान करता है, गलत कृत्य करने के लिए उकसाता है, जिससे सार्वजनिक शांति भंग हो, यानी वहां पर अशांति फैल जाए, तब वह व्यक्ति तीन सौ बावन के तहत दंडित किया जाएगा। देखिए सार्वजनिक शब्द का उपयोग यहां पर हुआ है। अगर घर में गाली दिया है, कोई सुनने वाला नहीं है, तो उसको गाली नहीं मान सकते हैं। गाली सार्वजनिक स्थानों पर होनी चाहिए, वो भी आपको अपमानित करने के लिए होनी चाहिए, तब वह गाली तीन सौ बावन के तहत दंड देने का प्रावधान करता है। बात समझ में रहे ना? और दूसरी बात दोस्तों, यह जो गाली होनी चाहिए ना, यह हमेशा आपके मौखिक हो सकती है। गाली क्या हो सकती है? मौखिक हो सकती है या फिर लिखित भी हो सकती है। गाली मौखिक भी हो सकती है, लिखित हो सकती है, किसी प्रकार की गाली हो सकती है, या फिर आपको इशारों में भी गाली दी, इशारे में भी हो सकती है, इशारों के माध्यम से भी यह अपराध बन सकता है। अब देखिए, इसमें जो जानबूझकर किया गया अपराध है और उकसाने का अपराध है और अपमान करने का, यह इसका मेन तत्व है कि जो भी वह कृत्य किया गया हो, जानबूझकर किया गया हो, अपमानित करने के लिए किया गया हो, उकसाने के लिए किया गया हो। और एक चीज और, अगर अनजाने में कोई व्यक्ति किसी को गाली दे दिया है तब वह तीन सौ बावन के तहत अपराध नहीं बनेगा।
अनजाने भाई गलती से गाली निकल गई है, तब वह क्या होगा, अपराध नहीं बनेगा। कंसेप्ट समझ में आया हर एक चीज का। चलिए अब हम बात करेंगे इसके दंड के बारे में। तो दंड का क्या प्रावधान किया गया है, इस तो आपको पता होना चाहिए कि सजा की बात। दोस्तों इसमें दो साल की कारावास है। कितना? दो साल कारावास है, या फिर जुर्माना है, या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। दो साल कारावास, जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। दोस्तों यह असंज्ञेय अपराध है, यह हमेशा असंज्ञेय अपराध है। और जब असंज्ञेय है तो सीधी सी बात है जमानती अपराध है। जब असंज्ञेय है तो कोई भी मजिस्ट्रेट इसकी सुनवाई कर सकता है। JM means in JM means judicial magistrate, कोई भी मजिस्ट्रेट सुनवाई कर सकता है। यह तीन सौ बावन बहुत ही पिछलग्गू धारा है, यह हमेशा एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं। कहीं पर मारपीट हुई, यह भाई साहब तुरंत पहुंच जाते हैं, बिन बुलाए मेहमान हैं। तो देखिए गाली गलौज का जो सेक्शन तीन सौ बावन है, आशा करते हैं कि आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आ गया होगा इसके बारे में। अब कभी भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। क्यों राजू भाई, कहीं भी तीन सौ बावन के तहत कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलें। मिलेंगे बाय बाय किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।